नमस्कार, स्वागत है आपका पहाड़ प्रभात में। आपके साथ मैं हूं अंजलि भंडारी और रुख करेंगे इस बीच आ रही एक बड़ी खबर की ओर। बड़ी जानकारी आ रही है वो आपको बता दें तो बड़ी खबर बड़ी जानकारी इस बीच सरकार ने दिया raksha bandhan का गिफ्ट। जी हां, सरकार द्वारा ये गिफ्ट lpg cylinder हुआ सस्ता। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। prem kumar dhumal ने पीएम का आभार जताया है। तो पीएम ने गरीबों को राहत दी है, prem kumar dhumal का यह बयान। सरकार ने raksha bandhan का यह बड़ा गिफ्ट दिया है देशवासियों को। lpg cylinder सस्ता हुआ है। त्योहारों पर केंद्र सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। lpg cylinder के दाम कम किए हैं। पूर्व सीएम prem kumar dhumal ने प्रधानमंत्री का आभार जताया है।
आज मोदी सरकार ने एक अत्यंत महत्वपूर्ण निर्णय लिया है, जो raksha bandhan की पूर्व संध्या पर सभी बहनों के लिए एक बहुत बड़ा उपहार है। एलपीजी के सिलेंडर की कीमत 200 रुपये कम कर दी गई है और उज्ज्वला योजना के तहत जिनको मिलता है सिलेंडर उन्हें 400 रुपये का लाभ होगा। 75 लाख नए परिवारों को, बहनों को उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर मुफ्त दिए जाएंगे। ये बहुत बड़ा उपहार है, महंगाई से भी राहत है और raksha bandhan के पावन त्यौहार पर बहनों के लिए बहुत ही उपयोगी उपहार दिया गया है। इसके लिए मोदी सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद। मोदी है तो मुमकिन है। आज।
रुक करेंगे इस बीच आ रही एक और बड़ी खबर की ओर। बड़ी जानकारी इस बीच आ रही है वो आपको बता दें। शिक्षकों के लिए sukhu सरकार का बड़ा तोहफा। जी हां, शिमला से बड़ी खबर, शिक्षकों को सम्मानित करेगी हिमाचल सरकार। बड़ा तोहफा शिक्षक दिवस पर उन शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री द्वारा जानकारी जो है वो साझा की गई। शिक्षकों के लिए sukhu सरकार का बड़ा तोहफा। इस वक्त की बड़ी खबर, शिक्षकों को सम्मानित करेगी हिमाचल सरकार। शिक्षक दिवस पर सम्मानित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने ऐलान किया है।
हमेशा जब भी इस तरह का एक्सपीरियंस कई सालों से रहा है, जैसे ही आपके अदानी के रेट डिक्लेयर होते थे, एकदम से जो मार्केट आपकी गिर जाती थी, धड़ाम हो जाती थी। और इस साल भी मैं कुछ ऐसी बातें देखने को मिली और ये मामला हमने ऑनरेबल हॉर्टिकल्चर मिनिस्टर के संज्ञान में भी लाया। उन्होंने अपने स्तर में इसमें अपनी बैठक भी ली, बात भी की और जैसा आपने बता भी रहे थे कि कुछ उसमें प्राइसेस बढ़े हैं। हालांकि इस दफ़ा आपकी फसल काफ़ी कम है, कोई 75-80 लाख पेटियां जा चुकी है और हालांकि आपका डेवलप आपका साइज़ नहीं हो पाया। भविष्य में मैं समझता हूँ निजी क्षेत्र भी इस तरह का मनमानी ना करे, सरकार इस ओर भी विचार कर रही है।
मुख्यमंत्री रोहित ठाकुर ने ऐलान किया है शिक्षकों के लिए सुक्खू सरकार का तोहफा। ये बड़ा तोहफा शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा शिक्षक दिवस के मौके पर। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें, शिक्षकों को सम्मानित करेगी प्रदेश सरकार। ये बड़ी और अहम जानकारी आपको दे रहे हैं। प्रदेश सरकार द्वारा सम्मानित किया जाएगा शिक्षकों को। ये बड़ा तोहफा जो है शिक्षक दिवस पर शिक्षकों को दिया जाएगा। इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आपको दे रहे हैं। तो शिक्षक दिवस पर यह बड़ा तोहफा दिया जाएगा शिक्षकों को प्रदेश सरकार की तरफ से। तमाम जो शिक्षक जिन्होंने अपने कार्य क्षेत्र में बेहतरीन कार्य किया है उन्हें सम्मानित करेगी प्रदेश सरकार इस शिक्षक दिवस। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। रॉबिन शर्मा संवाददाता हमारे साथ इस बीच जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। तो रॉबिन, इस शिक्षक दिवस प्रदेश सरकार प्रदेश के जो बेहतरीन शिक्षक हैं उन्हें सम्मानित करने जा रही है।
जी बिल्कुल, शिक्षक जो है वो देश के भविष्य के निर्माता माने जाते हैं। ऐसे में जो प्रदेश सरकार है वो उनको सम्मानित करेगी आगामी 5 सितंबर को। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस हम शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। इसमें ये जो कार्यक्रम है ये सरकार का पहली बार कार्यक्रम नहीं है। सरकार पहले भी इस तरह से जो है शिक्षकों को जो है सम्मानित करती आई है और इस बार क्योंकि आपदा के कारण भी स्कूलों को भी क्षति हुई, स्कूल भी बंद पड़े, ऐसे में शिक्षक जो है वो भी लगातार सजग नजर आए और ऑनलाइन माध्यम से या दूसरे माध्यमों से बच्चों के बीच बने रहे। तो ऐसे में जो है दूर दराज क्षेत्र है, खासतौर पर हिमाचल की बात करें तो पहाड़ी राज्य है, ऐसे में कई इलाके ऐसे हैं जहां तक सड़क नहीं है, जहां तक पहुंचने के लिए अभी भी काफी किलोमीटर का जो फासला है वो पैदल चलकर तय करना पड़ता है। तो ऐसे इलाकों में भी यहाँ पर शिक्षक पढ़ाते हैं और ऐसे इलाकों में भी यहाँ पर स्कूल है। तो निश्चित तौर पर ऐसे शिक्षकों को सम्मानित करना बनता है जो अपनी मेधा से और जो अपने परिश्रम से लगातार बच्चों के बीच बने रहते हैं और बच्चों को भविष्य के लिए, उनके भविष्य के लिए तैयार करते हैं। वो न केवल हिमाचल का भविष्य तैयार कर रहे हैं बल्कि देश का भविष्य तैयार कर रहे हैं। तो निश्चित तौर पर उनको सम्मानित करना बनता है और इसी कड़ी में himachal pradesh सरकार भी आगामी 5 सितंबर को शिक्षकों को सम्मानित करेगी।
और बिल्कुल रॉबिन, ये बहुत बेहतरीन प्रयास है ऐसी दिशा में, ताकि शिक्षकों को प्रोत्साहित ही ना किया जा सके, साथ ही साथ बच्चों की अच्छी गुणवत्ता की शिक्षा को सुनिश्चित करने की दिशा में भी ये प्रदेश सरकार का अच्छा प्रयास है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, इस तरह के प्रयास उन क्षेत्रों के लिए खासतौर पर, क्योंकि शिक्षक एक ऐसा विभाग है, शिक्षक जो लोग हैं वो इस श्रेणी के लोग हैं जिनका सबसे बड़ा प्रभाव युवा पीढ़ी पर देखने को पड़ता है। माता पिता के बाद सबसे ज्यादा किसी का महत्व माना गया है किसी बच्चे की विकास में या बच्चे के सोच में, तो शिक्षकों को होता है। ऐसे में शिक्षक को अगर इस तरह से सम्मानित किया जाए तो निश्चित तौर पर उनमें भी एक भावना पैदा होगी कि वो बच्चों को अच्छे तरीके से और मेहनत करने का जो जज्बा है शिक्षकों में वो भी पैदा होगा। निश्चित तौर पर इस तरह के प्रयास न केवल शिक्षकों को एक उनमें होड़ और उनमें एक प्रतिभा का जो है माहौल तैयार करेगी, बल्कि साथ ही उन बच्चों के लिए भी एक संजीवनी की तरह होगा जो शिक्षकों के हाथ में है और शिक्षकों के द्वारा जो है अगले भविष्य के हिंदुस्तान के भविष्य में काम करने वाले हैं।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया रॉबिन इस तमाम जानकारी के लिए।
जी।
बढ़ेंगे आगे। उधर आपको बता दें कि Himachal Pradesh सरकार में उप मुख्यमंत्री mukesh agnihotri कांगड़ा जिले के दौरे पर हैं और जहां पर उन्होंने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने जल सिंचाई विभाग की योजनाओं का भी निरीक्षण किया। साथ ही उप मुख्यमंत्री ने जिला मुख्यालय धर्मशाला में विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें जिले में हुई भारी बारिश से नुकसान का विस्तृत ब्यौरा और जानकारी दी गई।
सबसे बड़ी बात है जो लोगों के मकान गए हैं। जीवन में मकान या आवास का सपना हर व्यक्ति संजोता है और अगर वही सपना उनका टूट जाए और किसी का भी हो, कोई जो लाइफ टाइम पूरा जीवन लगा के, पूरे जीवन की पूंजी लगा के लोग जो है जब मकान बनाते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन का भी बहुत बड़ा रोल है कि मौके पे समय पे पहुंच के उनको मदद की है, मदद का हाथ आगे बढ़ाया है। और इसी प्रयास के चलते लगभग 3000 लोगों को कांगड़ा प्रशासन जो है रेस्क्यू कर सका है।
उधर हिमाचल सरकार के खिलाफ गारंटियों को लेकर एक बार फिर से बगावती सुर उठने लगे हैं। bjp नेताओं ने कहा है कि प्रदेश भर की बहनें सरकार से पिछले 9 महीने से अपना हक मांग रही हैं, लेकिन सरकार महिलाओं को 1500 रुपए देने की गारंटी को पूरा नहीं कर रही है। वहीं bjp ने सुक्खू सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस सत्ता में झूठी गारंटियां देकर आई है।
Himachal Pradesh के अंदर 8 महीने पूर्व जब चुनाव हुए थे तो कांग्रेस के लोगों ने कहा था, कांग्रेस के नेताओं ने कहा था कि हम सरकार बनने पर पहले दिन ही महिलाओं को जो है वो 1500 रुपये देने का जो है वो आदेश जारी करेंगे, जिसके कारण महिलाओं ने कांग्रेस के पक्ष में अधिकतर जो है वो वोटें डाली। लेकिन 8 महीने का समय बीत गया। आज प्रदेश के अंदर 32 लाख महिलाएं जो आज इंतजार कर रही हैं 1500 रुपये का, अगर 8 महीने में 12,000 रुपये जो है वो उनके खाते में कम पड़ते हैं। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह करता हूं कि जल्दी ही उनके खाते में ये धनराशि डालें, अन्यथा महिलाएं जो है वो इस बात के लिए मजबूर होंगी कि वो सड़क पर उतरे और कांग्रेस के विरोध में ये आंदोलन खड़ा करें।
उधर mandi से मनाली तक बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हुए फोर लेन और हाईवे को दशहरे से पहले हर हाल में बहाल करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके चलते NHAI के चेयरमैन संतोष कुमार यादव ने पंडोह में क्षतिग्रस्त फोर लेन और हाईवे का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने कुल्लू में आयोजित होने वाले दशहरे से पहले क्षतिग्रस्त फोर लेन को दुरुस्त करने का निवेदन किया है, जिसके चलते इसे हर हाल में पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। इसके लिए यहां काम कर रहे लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द इस कार्य को पूरा किया जा सके।
मुख्यतः मुख्य सचिव महोदय ने इच्छा जाहिर की है कि जो दशहरा होता है, कुल्लू दशहरा, 15 अक्टूबर तक यहाँ की कनेक्टिविटी रिस्टोर हो जाए। तो आज अपने मैंने टीम को इसका जायजा लिया है, इन सबको मोटिवेट किया है। हमारे पूरी कोशिश रहेगी कि 15 अक्टूबर तक यहाँ की कनेक्टिविटी रिस्टोर हो जाए। और दूसरा, मैं बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ के लोगों को दे दूंगा क्योंकि जो कि हमारी टीम है इसको इसकी हौसला अफजाई कर रखी है और कोऑपरेशन मिल रहा है।
उधर आपको बता दें कि Himachal Pradesh अपनी देवीय परंपराओं के लिए विश्वविख्यात है। कांगड़ा जिले भी अपनी देवीय परंपराओं के लिए खासतौर पर जाना जाता है। बता दें आपको कि कांगड़ा जिले में मिनी मणिमहेश के नाम से विख्यात धर्मशाला के नड्डी स्थित डल झील में पवित्र स्नान की तिथि सामने आ गई है। इस बार डल झील में पवित्र स्नान 22 और 23 सितंबर को होगा और पंचांग के अनुसार इस बार का स्नान ठंडा स्नान होगा। पहले जहां लीकेज की वजह से डल लेक में पानी ठहरता नहीं था, तो इस बार लेक पानी से भरी हुई है।
इस बार जो है ये 22 और 23 सितंबर को है, तो हमारा इसमें जो पंचांग के अनुसार जो भाद्र के प्रविष्ट 20 के बाद आए तो इस बार ठंडा नहान जो है कहलाया जाएगा। तो हमें ये लगता है कि इस बार जो यात्री थोड़े कम आ जाए, क्योंकि जो गर्म नहान हो भाद्रों के 22-20 प्रविष्टि से पहले आए तो जो हमारा नहान जो गर्म नहान का महत्व देते हैं, पर इस बार जो ये 20 के बाद आ रहा है तो हमारा इस बार जो ठंडा नहान का महत्व देते हैं। तो इसका यह है कि जो मणि महेश नहीं पहुंच पाते हैं वो यहाँ स्नान कर लें या दर्शन कर लें तो समझो उनकी मणि महेश की यात्रा जो है सफल हो जाती है।
उधर आपको बता दें कि बिलासपुर के घुमारवीं विधानसभा क्षेत्र के विधायक राजेश धर्माणी ने प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया और इस दौरान उन्होंने कहा कि आपदा प्रभावितों के पुनर्वास के लिए सरकार कारगर कदम उठाएगी, इसलिए तत्परता के साथ कार्य किया जा रहा है। और धर्माणी ने अमरपुर, पनौल, फटोह, दकड़ी पंचायत में नुकसान का जायजा लिया और प्रभावित परिवारों के साथ बातचीत करते हुए कहा कि राज्य सरकार जानमाल की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए चौबीसों घंटे काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि सभी विभागों को क्षतिग्रस्त योजनाओं की मरम्मत में तेजी लाने और प्रभावित परिवारों को तत्काल राहत प्रदान करने के निर्देश दिए गए हैं।
जो ये पुल 15-18 साल से रुका हुआ था और ये आज दो धारों का एक धार निश्चित हो गई। इससे हमारे कोटधार और कोट कहलूर के आदमियों को बहुत ज़्यादा सहूलियत है। और इस कार्यक्रम करने वाले अपनी कंपनी, क्या नाम कंपनी का, कंपनी, मैं इसका बहुत आभार प्रकट करता हूँ।
वहीं himachal pradesh सरकार और साथ ही केंद्र सरकार एक तरफ जहां बच्चों को बेहतर शिक्षा देने के दावे कर रही है, वहीं जमीनी हकीकत कुछ और ही है। जिला chamba के तहत आने वाले राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय कलहेड़ में दरअसल पिछले कई सालों से स्टाफ की कमी बनी हुई है, जिस कारण बच्चों की पढ़ाई पर असर भी पड़ रहा है। कलहेल स्कूल में दरअसल 223 बच्चे शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं।
हमारे विद्यालय में पिछले 3-4 वर्षों से कई पद खाली हैं, जिसे हमें पढ़ने में बहुत ही दिक्कत आती है। हमारे विद्यालय में इतिहास, राजनीतिक शास्त्र, हिंदी अनेक पद खाली हैं। मैं सरकार से मांग करना चाहती हूँ कि हमारे विद्यालय में जल्दी से जल्दी इन पदों पर प्रवक्ता को भेजें।
मैं सरकार को बताना चाहूँगी कि हमारे विद्यालय में 4 प्रवक्ताओं की कमी है। मैं सरकार से अनुरोध करना चाहूँगी कि हमारे विद्यालय में इन प्रवक्ताओं को जल्द से जल्द भेजा जाए।
पिछले कई वर्षों से लेक्चर की लगभग 4 पोस्टें वेकेंट चल रही हैं। इस बारे में हमने कई बार सरकार को चिताया और लेटर भी लिखे, परंतु अभी तक ये पोस्टें खाली हैं। इसमें प्रवक्ता हिंदी, प्रवक्ता पोल साइंस, मैथ्स और हिस्ट्री की पोस्टें जो अब तक वेकेंट चल रही हैं, जिससे कि बच्चों की पढ़ाई बहुत ही बाधित हो रही है।
उधर आपको बता दें कि कुल्लू के हाथीथान में अब 18 परिवार के सदस्य nhai के खिलाफ धरने पर बैठ गए हैं। ग्रामीणों ने बताया कि जब तक nhai की ओर से मुआवजा नहीं दिया जाएगा जमीन को खाली नहीं करेंगे, चाहे इसके लिए उन्हें किसी भी तरह का आंदोलन क्यों ना करना पड़े। इस दौरान धरने पर बैठे ग्रामीणों ने जिला प्रशासन और प्रदेश सरकार पर भी ढील बरतने के आरोप लगाए।
फोरलेन के जो हाथीथान गांव में जो गलत निर्माण, सड़कों की गलत निर्माण और जो पानी की निकासियां ना निकालने के कारण जो हर बार बरसात में जो लगभग गांव में 10-15 घरों में लगभग हर बार 4-4 फुट पानी भर जाता है। हाथीथान गांव में जितने भी घर फ्लाईओवर की जद में चिन्हित किए गए उनका मुआवजा अभी तक नहीं देने के कारण, लगभग एक साल से नहीं देने के कारण, उसके विरोध में आज हमने हाथीथान गांव के हाथीथान चौक में आज क्रमिक अनशन भूख हड़ताल की शुरुआत की है।
nhai द्वारा जो हमारे 4 लेन के जो रास्ते बनाए गए हैं, इसकी परेशानी के कारण हम लोग यहाँ बैठे हैं। हमने nhai वालों को कितनी बार बोला कि जितने बार भी बारिश आती है कुछ और बरसात के टाइम में पानी जितना भी आता है, पानी की निकासी ठीक ना करने के कारण और सारा पानी हम लोगों के घरों में घुसता है।
उधर आपको बता दें कि chamba में डिग्री कॉलेज के छात्राओं ने दरअसल निगम के bus नहीं चलने पर जमकर प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। नाराज छात्रों ने बताया कि पहले कॉलेज तक के लिए 2 बसें चलती थी, लेकिन अब सिर्फ एक ही bus चलती रही है और जिससे छात्रों को आने जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कई बार तो छात्रों को bus में लटक कर सफर करना पड़ता है। छात्रों ने प्रशासन से बसें बढ़ाने की अपील की है।
भ्रष्टाचार नहीं चलेगा, झूठे वादे नहीं चलेंगे, झूठे वादे नहीं चलेंगे। अड्डा प्रशासन बाहर आओ, आए आए। तानाशाही नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, भ्रष्टाचार नहीं चलेगा, भ्रष्टाचार नहीं चलेगा, झूठे वादे नहीं चलेंगे, झूठे वादे नहीं चलेंगे। अड्डा प्रशासन बाहर आओ, आए आए।
उधर आपको बता दें कि himachal pradesh में इन दिनों दरअसल सेब सीजन चल रहा है और किलो के हिसाब से सरकार ने सेब को बेचने की व्यवस्था इस बार सेब मंडियों में की है और सब्जी mandi सोलन की सेब mandi में भी हर साल करोड़ों का व्यापार किया जाता है। अभी तक सेब mandi सोलन और साथ ही परवाणु में 9 लाख सेब की पेटियां जो हैं वो पहुंच चुकी हैं, जिसके माध्यम से 1 अरब 17 करोड़ का व्यापार सेब का हो चुका है। इन दिनों मंडियों में कोटखाई, कोटगढ़, रोहडू, करसोग और शिमला क्षेत्र का सेब पहुंच रहा है।
मैं Himachal Pradesh सरकार का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने बागवानों की एक बहुत लंबे कई वर्षों की जो डिमांड थी उसको पूरा किया है और किलोग्राम के हिसाब से सेब खरीदा जा रहा है सभी बागवानों से। Himachal Pradesh की सभी मंडियों में केजी के हिसाब से खरीदा जा रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप बागवान बहुत खुश हैं और उनको बहुत अच्छे दाम मिल रहे हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ था जिस तरह के इस बार दाम मिल रहे हैं, ये अत्यधिक दाम है। लेकिन थोड़े से खेद का बात ये है कि अभी मौसम के जैसे हालात थे, काफ़ी त्रासदी हुई, उसकी वजह से फसल भी काफ़ी डैमेज हुई है। तो लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक हमारी परवाणु और सोलन mandi में 9 लाख बॉक्स तक पहुंच चुकी।
रुक करेंगे इस बीच आ रही है एक बड़ी खबर की और बड़ी जानकारी आ रही है, वो आपको बता दें। बड़ी और अहम जानकारी इस बीच आ रही है, कृष्णानगर में बड़ा बीमारियों का खतरा। जी हां, बीमारियों का जो खतरा है वो कृष्णानगर में बढ़ चुका है। ये इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। बीमारियों का खतरा यहाँ पर बढ़ता चला जा रहा है। कुछ दिन पहले हुआ था लैंडस्लाइड, तो कृष्णानगर में बड़ा बीमारियों का खतरा, ये इस वक्त की बड़ी खबर। 500 मीटर तक का कंटोनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है।
जी हाँ, बिल्कुल। इसमें पिछले दिनों हमारे बरसात में और आपदा की जब हमारे पर संकट आया था तो उस समय स्लॉटर हाउस हमारा पूरा उसमें गिर गया था, पूरी बिल्डिंग वो बह गई थी, 3-4 बिल्डिंग मकान उसमें भी चले गए थे। उसमें काफ़ी मुर्गे और बकरे और कुछ और भी जैसे सुअर, इसमें काफ़ी लोगों का उसमें काफ़ी उसमें दब गए थे। तो अब आजकल 2-3 दिन से मौसम ठीक है और वहाँ से स्मेल ना फैले या बीमारी ना कोई फैले, इसलिए हमने एक प्रिकॉशनरी हमने उस एरिया को कवर करके वहाँ पे मशीन लगाई है और ताकि उसको जल्द से जल्द उसको खाली किया जाए। और सारा जेसीबी के साथ हमने उसको जो वहाँ मलबा पड़ा हुआ है उसको लिफ्ट कर रहे हैं ताकि, और उसके बाद नगर निगम वहाँ पे रोज़ उसमें स्प्रे और दूसरी चीज़ें भी करता रहता है। और आज ये 2-3।
तो कृष्णानगर में बड़ा बीमारियों का खतरा, आपको बता दें कि दरअसल 500 मीटर तक कंटोनमेंट जोन जो है वो घोषित कर दिया गया है, जिसकी वजह से लैंडस्लाइड भी हुई। बढ़ेंगे आगे, आपको बता दें कि rakhi को लेकर बाजार पूरी तरीके से सज चुके हैं। वहीं इस बार हैंडमेड राखियों को लेकर भी काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। प्रदेश सचिवालय के बाहर स्वयं सहायता समूह की महिलाओं की प्राकृतिक जो राखियां लोगों को का ध्यान खींच रही हैं। वहीं गोबर और चीड़ की पत्तियों से बनी राखियां लोगों को खूब पसंद आ रही हैं।
संस्कृति किसी भी देश की हो उसमें त्योहारों की महत्वता रहती है और अगर बात raksha bandhan की करें तो ये हर वर्ग के लिए बेहद ही खास त्यौहार है और जल्द ही raksha bandhan आ रहा है। ऐसे में जो है बाजार भी सज गए हैं। हम इस वक्त मौजूद हैं प्रदेश सचिवालय के बाहर, जहां पर raksha bandhan को लेकर खास तैयारियां दिख रही हैं और विभिन्न प्रकार की यहां पर जो है राखियां भी आ गई हैं लोगों के बीच में। देख रहे हैं, ले रहे हैं, इस तमाम चीज़ों के लिए बात करेंगे। हमारे साथ यहाँ पे खुद महिलाएं मौजूद हैं जिन्होंने ये राखियां बनाई हैं। आइए उन्हीं से बात करते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए और कहाँ से हैं आप?
नमस्कार जी, मेरा नाम सरला वर्मा है। मैं मशोबरा ब्लॉक से ग्राम पंचायत नालदेरा से हूँ।
हमने सुना यहाँ पर जो राखियाँ हैं वो बहुत खास है, इसमें कुछ खास बात है, हमारे दर्शकों को बताएं कि क्या खास है और किस तरह की राखियाँ।
राखियाँ तो ये जो जैसे आप देख रहे हैं, ये पाइन की राखियाँ है। पाइन नीडल से जो चील की पत्तियाँ है उनसे बनाई गई राखियाँ हैं। चील के जो जंगल होते हैं वैसे भी नुकसान करते हैं, गर्मियों में आग लग जाती है, तो फिर इसलिए हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम इसका यूज़ करें। तो हम लोग चील के प्रोडक्ट भी बनाते हैं जैसे वहाँ पे लगे हुए, और इस बार हमने राखियाँ भी बनाई हैं। इसके अलावा हमने गोबर की rakhi बनाई है, जैसे ये है गोबर की rakhi बना के, और इसका यूज़ हम जब करेंगे तो उसके बाद हम जब इसे फेंकेंगे तो इसको फेंकना नहीं है। हमारे घर में जैसे हमने फूल लगाए होते कुछ भी, आप उसमें डाल के ये खाद का काम भी करता है।
तो ये थी वो सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी महिलाएं जिन्होंने यहाँ पर प्राकृतिक तौर पर बनी राखियाँ लाई हैं और एक संदेश दे रही हैं कि प्रकृति को बचाना है और साथ में जो प्रेम का और सौहार्द का त्यौहार है raksha bandhan, उसकी भी यहाँ पर झलक देखने को मिली। इसके अलावा यहाँ पर देखने को मिला मुख्यमंत्री आपदा राहत कोष की पेटी, जिसमें लोग बढ़ चढ़कर दान दे रहे हैं ताकि इस आपदा की घड़ी में हिमाचल को बचाया जा सके। शिमला से कैमरामैन रोशन भारद्वाज के साथ रॉबिन शर्मा, शिमला।
रुक करेंगे इस बीच आ रही एक बड़ी खबर की और बड़ी जानकारी। पीडब्ल्यूडी मंत्री का बड़ा बयान, पैसों की कमी बन रही राहत कार्यों में बड़ी बाधा। ये बड़ी खबर, ये बड़ा बयान पीडब्ल्यूडी मंत्री का आया है। पीडब्ल्यूडी विभाग के पास बजट की कमी है, इस बात का जिक्र उन्होंने किया है। बजट की कमी कोई छुपाने वाली बात नहीं है।
जा रहा है। इसके लिए डिविजन्स को स्ट्रेंथन करने के लिए बजटरी प्रोविजन किया गया है अलग अलग डिविजन्स को। हालांकि जितना होना चाहिए उसमें ज़रूर कमी है क्योंकि फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स है। जितना हम ज़मीन पे जाके देखते हैं कि काम होना चाहिए, काम तो हो रहा है मगर उतना बजटरी प्रोविजन नहीं हो पा रहा है। पर मुख्यमंत्री जी फिर भी पूरा प्रयास कर रहे हैं। इस चीज़ को मैं स्वीकार रहा हूँ, कई जगहों पे फंड्स की कमी की वजह से हमको थोड़ी दिक्कत आ रही है। मैं इस चीज़ को छुपा नहीं रहा हूँ, मैं साफ इस बात को कह रहा हूँ, मगर फिर भी हम उन चैलेंजेस को मीट करने का प्रयास कर रहे हैं और मिलकर हम केंद्र सरकार से भी पूरे सहयोग की की कामना करते हैं। अभी तक बहुत ज़्यादा सहयोग केंद्र से नहीं आया है। ये आंकड़े इस चीज़ को कहते हैं, मैं इस पर कोई राजनीति नहीं करना चाहता हूँ, मगर जो हार्ड फैक्ट है कि अभी तक जो हमको कोई भी फाइनेंशियल पैकेज विशेष रूप से केंद्र सरकार की ओर से नहीं आया है।
चलिए इसी के साथ पहाड़ प्रभात की खबरों में अभी के लिए फिलहाल इतना ही। वक्त एक छोटे से ब्रेक का।